अभी ताइम एराउंड 9.15 जीसा हुआ है तो आज मैं आज दोसा बनाऊंगी घर पे क्योंकि आज सेटरडे है तो मेरा ससुराल में एक नियम है कि हम लोग सेटरडे के दिन नाइट को टिफिन करते हैं आज मैं सेटर्डे करूँगी और मैं मतलब कया करूँगी सब को शेयर करूंगी esther करूंगी तो इसलिए आज मेरे ये व्लोग में आप लोग बने रहिए, ये मेरा फर्स व्लोग है, थैंक यू, अभी आगे देखते रहें, मैं भी जाओंगे मार्केट, थोड़ा बहुत मार्केटिंग करूंगी, उसके बाद मुझे सेनी टरिजर ये सब भी थोड़ा बहुत खड़िकना है, तो आ आए, देखते रहें, मेरे साथ बने रहें, आके नहां धोके उसके बाद पूजा दे दिया, पूजा भी संपन्न हो गया, अभी मैं दोसा बेटर के लिए क्या-क्या लूँगी, वो सब आप लोग को दिखाऊंगी, क्यूंकि हम लोग को भीगोना पड़ेगा, अभी से बना सकते हैं, तो इसलिए मैं सोची, अभी आप लोग को दिखाऊंगी, क्या-के इंग्विडियन चाहिए, उसके बाद, जब हो जाएगा, जब मैं मिक्सी करूँगी, बेटर बनाऊंगी, तब फिर मिलूँगे आप लोग के साथ, अभी आए देखते हैं, बेटर के लेंगे एक कप, मतलब ऐसा एक मेजरमेंट होना चाहिए, अगर आप 6 कप राइस ले रहे हैं, तो ये लिजेए 2 कप, ऐसा करके, अगर इसमें आप लेंगे कड़ी 4.5 कप के तरह लेने से, इस पे लिजेए 1.5 कप ऐसा करके एक मेजरमेंट रखिया है, अगर इसका क्वां नॉर्मेल राइस भी ले सकते हैं, आप लोग लेकिन इसमें वो बासमठी राइस यूज मत कीजिए, वो अच्छा नहीं बनेगा, आप नॉर्मेल राइस लेजिए, नहीं तो होता है ना, दोसा बनाने के लिए एक दोसा राइस ही साउट हिंडियान यूज करते हैं, आप लेकिन मैं, आप सत्वे हैं, लेकिन मैं यह जो होता है, थोड़ Це ख़रीद के कल, लाई आई हूँ, उसके बाद यहां पे लिया यकारत लेगा ही, ये लेगा उडू डल लेंगे तो इसमें उसे हाफ कप से थोड़ा कम करके चान्य डाल लिया है और यहा लेंगे मे Bjerta , सिथ बस इतना ही लेंगे और आ पलोग के पास अगर सीरह है सीरुआ बोलते है अ आसमी दिल से पोहा बोलते हैं याप भी ऐड़ कर सकता है बस इतना ही इंगिडियन है आप भी हम इसको अच्छे दोके उसके बड़ भीगाने के लिए मैं दिखाऊंगे आप लोगो इसमें मैंने अभी राइस उड़त दाल और चना डाल सब दाल दिया अभी लास्ट में बाकी है मैंथी तो इसलिए मैं दिखाना अच्छली कितना चा यह मैं अच्छे से मिक्स करके उसके बार अच्छे से धोया दोके अभी ठोड़ा ज्यादा पानी में भीगो के रखा क्योंकि यह फुलेंगे ना तो इसलिए ज्यादा पानी एद करके भीगोना है भीगो के कड़े 5-6 गंटे हम लोग भीगोएंगे उसके बार मिलते हैं यह अफ्टर फाइव एन हाफ आफ आवर्स चारे पांच घंटा में भीगो के रखा उसके बार अभी अच्छे से स्टेन कर लिया अभी इसको मिक्सी करेंगे मिक्सी जार में थोड़ा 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 करके हम इसको अच्छे से मिक्सी करेंगे उसके बात क्या के उतना थंदा पनी यूज कीजिए क्योंकि यह नहीं तो मिक्षिजर गरम हो जाता है ना इसलिए आप थंदा पनी यूज कीजिए कम-कम करके एड करते रहे हैं यह हमारा बेटर बनके हो गया रेडी ऐसा कंसिस्टेंशी में रखना है ज्यादा पतला ने ज्यादा गरा ने उसके बाद अभी हम इसको रहने देंगे एक से दो घंटे तक रेस टाइम देंगे धक्के रखना है और इसको छेरना ने यह खोल खोल के देखना ने अच्छे से यहां जहां तो आप थाड़ा सा गरम जगा दूंदिए लेकिन यहां पर आभी बहुत गर्मी है तो मैं नॉर्म्ल जगा में रखने से भी हो जाएगा उसके बाद एक से दो घंटे के बाद इसमें हम सॉल्टेट करेंगे उसके बार बनाएंगे दो सामया आप आगे भी दि ON घोरा बनाते हैं के लिए पैंड करों डाय और गोटा जीरा मां थोड़ा से उसके बाद हम इसमें एड़ करेंगे पर कियां यह अधो जादाल और जीरा जब एक रहा है उसके बाद ही जब आप दोय कमासा स्बाद है अभी यह सब में बाद में आट की आओं कोई बात नहीं चलेगा अभी इसको ठोड़ा फ्राइ कर लेना है उसके बाद थोड़ा सा हल्दी पाउडर ठोड़ा सा रेच छीली पाउडर देखे उसके बाद दिया कडी पत्ता थोड़ा क्यों यह दिए हम ऑधि हम बॉइल पोटे तो घंटे के बाद हम लोग का बैटर बन के ऐसा हो गया तो थोड़ा फुल गया देखिए ऐसा करके बैटर बन के रड़ी अभी हम इसमें एड़ करेंगे सॉल्ट टेस्स तब को जितना सॉल चाहिए आप उतना डाल सकते है उसके पार आप देख लिजिए कितना पानी अगर भ्राइन पंडम हो घ्रगए उसमें थोड़ा एसा पानी चीड़ी दर किया होता है अगर पैन ज्यादा गरम होगा उगा नसा हो श्नकतना अभीrin भी फषट ही गेसा ही मेशा मेन करते है तक बन मेरा उया पैन चोटा तो इसलिए मतलब मेरा चोटा बना है अगर बड़ा बनेगा अभी गैस का फैल कर देना है हम मीडियम फैल में इसको डालेंगे ऑवर बढर होने से प्राबलम हो जाता है उसके बाद इसके ओपर थोड़ा थोड़ा ओल्छा चेहिए कोई भी वेजिटेबल खाने का और कुछ भी एड़ कर सकते हैं लेकिन मास्टर डॉयल यूज मात किजिए अभी इसको जनने देंगे अभी आप देखिए यह आटोमेटिक धीरे-धीरे करके साइट का सब निकल जाएगा धीरे-धीरे-धीरे करके यह खुद बखुद निकल जाएगा जब यह पकता जाएगा पकने से धीरे-धीरे-धीरे साइट का सब निकल जाएगा एक अलग सा ही पैन रखना चाहिए सब खाना जिसमें बनाते हैं अगर उसी में आप दोसा बनाएंगे ना तो आपका दोसा अच्छा नहीं बनेगा तो मैंने यह पैन ना सिर्फ दोसे के लिए ही रखाए यह देखिए आटोमेटिक निकल गया देखिए कितना आसान से कुछ भी ओले नहीं किया था सिर्फ बीच में थोड़ा सा ओल दिया था यह हो गया हम लोगा दोसा बनके रेडी आप इसको सांबर चटनी और आलो डाल के अच्छे से खाईए दिखा दिखाएंगे मैं अभी मैं दिखाऊंगे आप लोग को यहां पर है सांबर यहां पर चटनी और अभी जो बनाई थी आलो वो भी है आप लोग एक बर ट्राइक किसे आगर चातनी कर ऐसे भी चाहिए तो आप लोग मुझे जरूर बर लिया और आप लोग तो अभी देख ल जिए और अगर मेरा यह वीडियो अच्छा लगा तो दू लाइक शेर और सब्सक्राइब टू माइ वीडियो थेंक यू बावाई गुद नाइट